नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, ayurvedic चीज़ों से बनी जूस एक सप्ताह में कर देगी खून की कमी को पूरी। जी हाँ, शरीर में खून की कमी से बहुत सारी बीमारियां लग सकती हैं, जिस वजह से इंसान कमज़ोर हो जाता है और उसका शरीर बीमारियों से लड़ नहीं पाता है। इसीलिए महिलाओं और पुरुषों को शरीर में खून की मात्रा बढ़ाने के लिए इन ayurvedic उपायों को अपनाना चाहिए। सबसे पहला है तिल और शहद का प्रयोग। दो घंटे के लिए दो चम्मच तिलों को पानी में भिगो लें और बाद में पानी से छान कर इसका पेस्ट बना लें। इसमें एक चम्मच शहद मिलाएं और दिन में दो बार सेवन करें, आपको अवश्य लाभ होगा। इसके बाद है कॉफ़ी और चाय खतरनाक इसके लिए। कॉफ़ी और चाय का सेवन कम कर दें, ऐसा इसलिए क्योंकि ये चीज़ें शरीर को आयरन लेने से रोकती हैं, जिसकी वजह से शरीर में ब्लड सही से नहीं बन पाता है। इसके अलावा ठंडे पानी से स्नान करना, दो बार दिन में ठंडे पानी से नहाएं और सुबह नहाने के बाद सूरज की रोशनी में ज़रूर बैठें ताकि विटामिन डी की आपूर्ति होती रहे शरीर में। इसके अलावा अंकुरित भोजन करना, आप अपने भोजन में गेहूं, मोठ, मूंग और चने को अंकुरित करके उसमें नींबू मिलाकर सुबह का नाश्ता अवश्य करें, इससे आपको लाभ होगा। इसके बाद आम आम के पके गूदे को मीठे दूध के साथ सेवन करें, ऐसा करने से खून तेजी से बढ़ता है। इसके अलावा मूंगफली और गुड़ का सेवन, शरीर में खून की कमी को दूर करने के लिए मूंगफली के दानों को गुड़ के साथ चबा चबा करके सेवन करें, अवश्य लाभ होगा आपको। इसके अलावा सिंघाड़ा, सिंघाड़ा शरीर में खून और ताकत दोनों को बढ़ाता है। कच्चे सिंघाड़े को खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर तेजी से बढ़ता है। मुनक्का, अनाज, किशमिश, दालें और गाजर, मुनक्का, इन सभी का नियमित सेवन करें और रात को सोने से पहले दूध में खजूर डालकर उसको पिएं, आपको लाभ होगा। इसके अलावा आपको फलों का सेवन भी अवश्य करना चाहिए। अनार, अमरूद, पपीता, चीकू, सेब और नींबू इत्यादि फलों का अधिक से अधिक मात्रा में सेवन करना चाहिए। इसके अलावा आंवले और जामुन का रस भी लेना चाहिए। आंवले का रस और जामुन का रस बराबर मात्रा में मिलाकर सेवन करने से हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ता है। इसके अलावा टमाटर का रस भी बेहद फायदेमंद है। एक गिलास टमाटर का रस रोज पीने से भी खून की कमी दूर होती है, इसीलिए टमाटर का सूप भी बनाकर आप ले सकते हैं। इसके अलावा हरी सब्जियां, बथुआ, मटर, सरसों, पालक, हरा धनिया और पुदीना को अपने भोजन में ज़रूर शामिल करें। इसके अलावा फालसा का प्रयोग, फालसे का शरबत या फालसे का सेवन सुबह शाम करने से शरीर में खून की मात्रा जल्दी बढ़ जाती है। इसके साथ साथ लहसुन भी बेहद उपयोगी साबित होता है।
शरीर में खून को बढ़ाने के लिए नियमित रूप से लहसुन और नमक की चटनी का सेवन करें, यह हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करता है। इसके साथ साथ सेब का जूस भी बेहद फायदेमंद होता है। सेब का जूस रोज़ पिएं। चुकंदर के एक गिलास रस में अपने स्वाद के अनुसार शहद मिलाकर इसे रोज़ पिएं। इस जूस में लौह तत्व ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपके बॉडी में आयरन की आपूर्ति हो जाती है, जिससे ब्लड सही से आपके शरीर में बनता है, खाया हुआ सही से डाइजेस्ट होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों। शरीर में खून को बढ़ाने के लिए नियमित रूप से लहसुन और नमक की चटनी का सेवन करें, यह हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करता है। इसके साथ साथ सेब का जूस भी बेहद फायदेमंद होता है। सेब का जूस रोज़ पिएं। चुकंदर के एक गिलास रस में अपने स्वाद के अनुसार शहद मिलाकर इसे रोज़ पिएं। इस जूस में लौह तत्व ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपके बॉडी में आयरन की आपूर्ति हो जाती है, जिससे ब्लड सही से आपके शरीर में बनता है, खाया हुआ सही से डाइजेस्ट होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।